Hello friends, welcome to Madhav Dresses. आज की वीडियो में देखिएगा फ्रेंड्स, हम बचे हुए छोटे छोटे टुकड़ों से कान्हा जी की बहुत ही सुंदर और हैवी पगड़ी तैयार करेंगे। तो देखिए ये ये छोटी छोटी सी पट्टियाँ मेरे पास बची हुई है, जिसको देखिए देसी भाषा में कतरन कह देते हैं कि बची हुई कतरनों से हम कान्हा जी की पगड़ी बनाएँगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः छः कलर की पट्टियाँ ली हैं और सबका साइज़ सेम है। अभी आपको बताऊँगी बाद में क्या साइज़ हमने लिया है। पहले हमें इसके लिए बेस तैयार करना है। तो देखिए ऐसे हमें गत्ते का एक फ्लेक्सिबल टुकड़ा ले लेना है और इसको हमें देखिए मेज़रमेंट जो मैंने यहाँ पर लिया है इसका, ये देखिए ये है पाँच इंच। ये पाँच नंबर के काना को आ जाएगी। वैसे मैं ये युगल जोड़ी के कृष्णा जी की बना रही हूँ, किसी का मेरे पास ऑर्डर था तो उनके लिए मैं ये पगड़ी तैयार कर रही हूँ। तो वैसे हम पाँच नंबर के लिए सवा पाँच इंच लंबाई लेते हैं। अब इसकी जो हाइट मैंने यहाँ पर ली है, देखिए थोड़ी सी ज़्यादा ली है। पाँच नंबर के लिए मैं दो इंच लेती हूँ, लेकिन मैंने यहाँ पर सवा दो इंच ली है। आप सवा दो इंच भी ले सकते हैं। नीचे से सवा इंच हमने छोड़ करके ऊपर की बाकी में यहाँ पर बीच में एक लाइन कर दी। इसको करने के बाद इस टुकड़े को हमने गत्ते के पीस को फोल्ड किया। फोल्ड करने के बाद नीचे से गोलाई में इसको कट कर दिया। कट करने के बाद इसके ऊपर हमने देखिए इस तरह से एक अस्तर का कपड़ा पेस्ट कर दिया और फिर सूखने के बाद ऊपर का जो एक इंच था, यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह से ये स्ट्रिप इसके कट कर ली है। अब ये बेस हमारा तैयार हो गया है सूख करके। इसके बाद अब देखिए जो हमने यहाँ पर कलगी का, पट्टियों का मेज़रमेंट लिया है, जिससे हम कलगी बनाएँगे। सारी पट्टियाँ हमारी एक ही साइज़ की हैं तो एक पट्टी का मेज़रमेंट मैं आपको बता देती हूँ कि हमने कितना लिया है। अब इसकी जो पट्टी की चौड़ाई ली है हमने देखिए, ये लगभग तीन इंच है, तीन इंच से जरा सी कम है। आप इसको ढाई इंच भी ले सकते हैं, तीन इंच भी। जितनी लंबी चौड़ी, जितनी चौड़ी आपको, यानी कि बड़ी आपको कलगी बनानी है उसके अकॉर्डिंग। बाकी इसी मेज़रमेंट से लेंगे तो बिल्कुल परफेक्ट आएगा। अब लंबाई लिया है हमने चौदह इंच, सेम साइज़ की हमने सारी पट्टियों को कट कर लिया है। अब इस पट्टी को हमें देखिए ऐसे डबल करके फोल्ड करना है। अब चाहे तो देखिए पहले आप इसमें नीचे ओपन साइड पे यहाँ पे सिलाई लगा सकते हैं। सिलाई लगा देंगे तो पट्टी अच्छे से सेट हो जाएगी, फिर ये इधर उधर नहीं जाएगी। अदरवाइज अगर सिलाई नहीं लगा रही हैं तो आप डबल करके पट्टी को देखिए ऐसे धीरे धीरे इसमें प्लेट्स बनाते जाएँ। यहाँ पे देखिए ऐसे पतली पतली सी प्लेट मैं बनाऊँगी। देखिए इस तरह से पूरी पट्टी में मुझे सारी प्लेट्स को बना करके इसको तैयार करना है। इस तरह से देखिए हम ऐसे ही बनाते जाएँगे पूरी पट्टी में। तो यहाँ पर ये हमारी कलगी बन करके तैयार हो जाएगी।
और पगड़ी की देखिए कई सारी वीडियोस मेरे चैनल पर अपलोड हैं, बहुत सुंदर सुंदर ड्रेसेस मैंने सिखाई हुई हैं। आप जा कर के एक बार चैनल को चेक करिएगा, ज़रूर विजिट करिएगा। बहुत ही प्यारी प्यारी ड्रेसेस आपको मिलेंगी लड्डू गोपाल के लिए, चंद्रिका, मुकुट, हार, कंगन सब कुछ मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए जैसे हमने प्लेट बना ली है, प्लेट बनाने के बाद इसको हम देखिए यहाँ से निडल को ऐसे डाल देंगे अंदर की साइड और फिर इसको हम ऐसे देखिए लपेट देंगे। लपेटने से ये बहुत अच्छे से देखिए सारी इसके अंदर कवर हो जाएँगी और फिर ये कोई भी हमारी जो प्लेट है वो बाहर की साइड नहीं निकल पाएगी। एक बार अब हमने इधर से निडल डाल दी, फिर ऊपर से धागा करके इधर से फिर से निडल डाल देंगे और फिर इसमें नोट लगा करके धागे को कट कर देंगे। और देखिए सारी जितनी भी मैंने यहाँ पे पट्टियाँ ली हुई हैं, सभी में मुझे मुझे इसी तरह से कलगी बनानी है। जैसे मैंने देखिए ये आपको सिखा दी है बनानी तो मैं पाँच छह पट्टियाँ जो भी मैंने ली है, सभी से मैं ऐसी कलगी बना करके तैयार कर लूँगी। देखिएगा फ्रेंड्स, अब हमने यहाँ पर देखिए सारी कलगी बना ली है। यहाँ पर हमारी टोटल ये छह कलगी बनी है, छह कलर हमने लिए थे। अब हमें क्या करना है, देखिए अब मैंने देखिए यहाँ पर ये बेस को ले लेना है इस तरह से, और पहले तो मैं यहाँ पर ग्लू लगाऊँगी और ग्लू लगा करके इसको यहाँ से ऐसे पेस्ट कर दूँगी। फिर हम ऊपर से पेस्ट करेंगे तो देखिए हमारे पास जो ये स्ट्रिप है, इनको हमें ऐसे फोल्ड करना है। देखिए एक बार इधर से करेंगे, फिर इधर से कर देंगे दो तीन स्ट्रिप, फिर इधर से कर देंगे, फिर इधर से, इस तरह से देखिए एक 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 दो दो करके मैं सारी स्ट्रिप को यहाँ पर चिपका दूँगी। तो इस तरह से ये हमारा बेस बन जाएगा। और बेस बनाने के बाद फिर मुझे नेट की पट्टी लेनी है। तो देखिए मैं ढाई इंच चौड़ी पट्टी को कट कर लिया है और कट करने के बाद इसके ऊपर देखिए मैंने सिलाई लगा करके ये हाफ़ इंच से पौना इंच के बीच, यानी कि पौना इंच के लगभग है ये, मैंने स्ट्रिप तैयार कर ली। आप चाहें तो बिना सिलाई लगाए भी इसको कवर कर सकते हैं। बहुत सारी वीडियोस में मैंने बताया हुआ है कि बिना सिलाई लगाए हुए, बिना पट्टी बनाए हुए हम कैसे नेट से पगड़ी को कवर करते हैं। तो चलिए पहले मैं इस बेस को चिपका लेती हूँ, फिर उसके बाद पगड़ी को कवर करना बताऊँगी आपको कि कैसे करेंगे। देखिए इसको हमें कैसे कवर करना है। ये हमारी फ्रंट साइड है तो हम बैक साइड से यहाँ पर देखिए ऐसे ग्लू लगाएँगे। इतना पोर्शन हम ऊपर से छोड़ देंगे और यहाँ से ग्लू लगाएँगे और इस पट्टी को देखिए ऐसे रख करके आगे की तरफ़ ऐसे लेकर आएँगे। फिर हम इसको पीछे की साइड लेकर जाएँगे, ग्लू लगाएँगे और पीछे की साइड इस पट्टी को देखिए यहाँ से नीचे तक ऐसे कवर कर देंगे। अब ऊपर ये स्पेस है, यहाँ पर ऐसे लेकर जाएँगे। देखिए जहाँ जहाँ से हमें स्पेस दिखाई देता रहेगा वहाँ वहाँ से हम इसको कवर करते रहेंगे। बहुत आराम से हमारी पगड़ी कवर हो जाएगी। अब देखिए फ्रंट पर आ गए हैं। अब ये पट्टी जो हमने पहले वाली लगाई थी इसके बराबर में यहाँ पर ग्लू लगा देंगे और हल्का सा इस पट्टी के ऊपर चढ़ा करके इस पट्टी को देखिए पीछे की साइड लेकर जाएँगे। अब हम पीछे आ गए हैं, फिर यहाँ से हमारा ये वाला स्पेस है, इस स्पेस को कवर करेंगे तो यहाँ से देखिए ग्लू लगा देंगे और फिर इसको यहाँ से कवर कर लेंगे। पहले वाली पट्टी के ऊपर हमें थोड़ा सा चढ़ाना होता है, क्योंकि चढ़ा देते हैं तो फिर वो अच्छे से कवर हो जाती है यहाँ पर। और देखिए अब यहाँ पर स्पेस है तो इसको हम यहाँ से कवर करेंगे।
ये देखिएगा इस तरह से। कवर करने के बाद अब पीछे की साइड लेकर जाएँगे। अब पीछे की साइड देखिए यहाँ पर ये स्पेस है तो हमें इसको कवर करना है तो यहाँ पर ग्लू लगा देंगे और फिर इसको देखिए यहाँ से ऐसे लेकर जाएँगे। अब देखिए आगे की साइड आ गए हैं हम। आगे की साइड ये स्पेस है, यहाँ से ऐसे पीछे की तरफ़ लेकर जाएँगे। थोड़ा सा ग्लू लगा देंगे और यहाँ से पीछे तक ग्लू लगा देंगे और इसको देखिए पट्टी को यहाँ से ऐसे कर लेंगे। यहाँ पर आकर हल्का सा इसको ऐसे फोल्ड कर देंगे, देखिए ऐसे फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी और फिर इस पट्टी को पीछे ले जाएँगे और पीछे ले जा करके देखिए यहाँ तक हमें इसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा छोड़ना है अंदर मोड़ने के लिए, बाकी पट्टी को कट कर देना है। अब देखिए इसके अंदर मैं यहाँ पे ग्लू लगा करके इसको चिपका दूँगी। ये देखिएगा ऐसे। अब मुझे इसके ऊपर कलगी लगानी है तो सबसे पहले तो देखिए मैं एक कलगी को लूँगी और यहाँ पर पेस्ट कर दूँगी। देखिए एक एक कलगी को हमें बहुत अच्छे से सेट करना है, जिससे कि हमारी पगड़ी पर सारी, ये बेस पर सारी कलगी आ भी जाए और खूबसूरती भी बढ़ जाए। इसको लगाने के बाद फिर एक कलगी देखिए मैं लूँगी ये वाली और इसको लगाऊँगी मैं यहाँ पर। तो पीछे देखिए थोड़ा सा ग्लू मैं इधर की साइड यहाँ पर लगा दूँगी और लगाने के बाद इस कलगी को देखिए यहाँ पर ऐसे तिरछा करके पेस्ट कर दूँगी। इसको करने के बाद देखिए साइड में से हम बाद में चिपकाएँगे, पहले हम ऐसे सेट कर लेंगे सभी को। फिर मैं देखिए यहाँ पर लूँगी ये वाली कलगी और इसको लगा दूँगी मैं देखिए इधर की साइड। तो पहले हम लगा करके देखिए देख लेते हैं थोड़ा सा, उससे हमें आइडिया हो जाता है कि कहाँ पर हमें कलगी सेट करनी है। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको थोड़ा सा तिरछा करके इस तरह से लगा दूँगी। लगाने के बाद अब देखिए फिर मुझे लगानी है ये वाली कलगी। इसको मैं लगाऊँगी थोड़ा सा इस तरह से ऊपर करके। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा देखिए, थोड़ा ऊपर करके लगाएँगे तो मैं यहाँ पर ग्लू लगाऊँगी और यहाँ पर ग्लू लगा करके पगड़ी को देखिए ऐसे पकड़ के जब हमें थोड़ा ऊपर लगाना है तो ऐसे हम इसको यहाँ पे देखिए ऐसे पेस्ट कर देंगे। ठीक है? अब इसके बाद मुझे लगानी है ये वाली कलगी। तो देखिए इसको मैं लगाऊँगी यहाँ पर ऐसे तिरछा करके। तो इसी के ऊपर ग्लू लगाऊँगी मैं कलगी के ऊपर ही और फिर बाद में देखिए सेट करेंगे इनको और थोड़ा सा देखिए ऐसे तिरछा करके इसको यहाँ पर पेस्ट कर दूँगी। अब देखिए हमारी बचती है एक कलगी तो एक कलगी को मैं यहाँ पे लगाऊँगी, थोड़ा सा ग्लू लगाऊँगी इसके ऊपर भी और इसको भी मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूँगी। ये देखिएगा देखिएगा सारी कलगी हमारी अच्छे से सेट हो गई है। अब हमें इनको आपस में चिपकाने के लिए क्या करना है, देखिए पीछे थोड़ा सा यहाँ पर बीच में यहाँ पे देखिए ग्लू लगा देंगे और ग्लू लगा करके इसको ऐसे हल्के से प्रेस कर देंगे। तो इस तरह से सारी कलगी हमारे अच्छे से सेट हो जाएगी। थोड़ा सा ग्लू यहाँ पर लगा देंगे और ऐसे हाथ से दबा देंगे। तो इस तरह से आप सारी कलगियों को अच्छे से सेट कर सकते हैं। वैसे तो ये अपने आप ही हो गई हैं, लेकिन चाहे तो आप इस तरह भी इनको कर सकते हैं। अब इसको हमें देखिए, कलगी तो हमने लगा ली है, अब हम इसको बूटी से कवर करेंगे, यानी कि इसकी डेकोरेशन करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने कुछ मेरे पास एक एक पीस बचे हुए थे ये पैच के तो मैं इनकी हेल्प से इसको डेकोरेट करूँगी। तो देखिए सबसे पहले तो मैं एक लगा दूँगी, देखिए यहाँ पर सेंटर में ऐसे करके। अब इसको लगाने के बाद देखिए एक बूटी मैं लगाऊँगी यहाँ पर इस तरह से और एक बूटी को लगा दूँगी यहाँ पे देखिए इस तरह से और फिर एक बूटी को लगाऊँगी देखिए मैं यहाँ पर ऐसे। सारी बूटियाँ लगाने के बाद देखिएगा फ्रेंड्स, अब इसमें एक चीज की कमी है, देखिए वो है मोर पंख। अब इस मोर पंख के ऊपर ग्लू लगा करके इसको भी मुझे पेस्ट करना है। तो मैं हल्का सा ग्लू लगाऊँगी देखिए, क्योंकि मोर पंख बहुत सॉफ्ट होता है और ये ज़्यादा ग्लू लगाने से फट जाता है। और इसको देखिए मैं यहाँ अंदर की साइड इस तरह से लगा दूँगी, देखिएगा। देखिए कितनी सुंदर हमारी पगड़ी बन गई है, बहुत ही खूबसूरत बन करके तैयार हो गई है। देखिए बची हुई कतरनों से छोटी छोटी कतरन बची हुई थी मेरे पास, मैं ड्रेस बनाती हूँ तो छोटी छोटी पट्टी बच जाती है, उसकी भी हेल्प से हमने देखिए कितनी सुंदर पगड़ी को तैयार कर लिया है। और बूटी भी एक एक मेरे पास बची हुई थी, तो बचे हुए सामान से हमने आज बहुत ही सुंदर पगड़ी तैयार की है। फ्रेंड्स आपको कैसी लगी? अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बिल्कुल भी मत भूलिएगा, और साथ में बेल आइकन भी प्रेस करिएगा। और देखिए एक रिक्वेस्ट है आपसे कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। तो फ्रेंड्स अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ अलग सा कुछ नया सा लेकर, तब तक के लिए राधे राधे।